आज की जो वीडियो है हमारी वो 5th semester के रिलेटेड बनने वाली है, क्योंकि आज हम बताने वाले हैं आपको कि री इवैल्यूएशन के रिज़ल्ट जो है कब तक आता है, और साथ ही साथ बता दूंगा आप अप्लाई कैसे करोगे इसके बारे में भी आपको मैं बता दूंगा, और ज़ेरॉक्स के लिए कौन अप्लाई कर सकता है इसके बारे में भी हम बता देंगे आपको। अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर ऑन करना। व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो वहाँ पर जाके ज्वाइन कर सकते हो। सबसे पहले आपको करना क्या है, नोटिफिकेशन में दिया हुआ है तो मैं आपको दिखा दूंगा वो नोटिफिकेशन कहाँ है, कहाँ आपको जो है वो ज़ेरॉक्स के लिए अपना जो है अप्लाई करना पड़ेगा या फिर रिवॉल्वेशन के लिए। सबसे पहले आपको एग्जामिनेशन पर क्लिक करना पड़ेगा। जब आप एग्जामिनेशन पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने जो है इवॉल्यूशन स्टेटस या फिर री इवॉल्यूशन, तो आपको करना क्या है, दोनों में से आपको एक करना है। सबसे पहले अगर आपको रीवॉल्यूशन भरना होगा या answer script के लिए आपको क्या करना पड़ेगा इस, आपको री इवॉल्यूशन पर यहाँ पर क्लिक करना पड़ेगा। ठीक, आप देख सकते हो यहाँ पर टेन डेज़ है अभी 5th semester के स्टूडेंट्स को, और अभी यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट सेमेस्टर जो बीएड वाले हैं यानी कि उनका भी अभी अवेलेबल है नाइन डेज़, लेकिन हमारा जो मकसद है आज 5th semester का, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे गाइज। देखो मैं क्लिक कर रहा हूँ यहाँ पर। जब आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस नज़र आ जाएगा और उसके बाद आप अपना रोल नंबर यहाँ पर दे सकते हो। अगर आपका रोल नंबर जो है <clears throat> जो शो कर करने के बाद आपका जो सब्जेक्ट है वो दिखाई देगा और आप इसके बाद सिलेक्ट करके फ़ीस भर सकते हो और वो ज़ेरॉक्स निकाल के आप अपने पास रखो, क्योंकि आपको बैंक पे जाना पड़ेगा। वो जो फाइव हंड्रेड रुपीज़ है वो देने पड़ेंगे बैंक वाले को, और वो आपको वहाँ पर सील दे के वो थ्री डेज़ के बाद अपडेट हो जाएगा। और अगर मैं बात करूँगा इसी तरीके से ज़ेरॉक्स की, ज़ेरॉक्स का भी वही प्रोसीजर है जो मैं मैंने अभी बता दिया आपको। ज़ेरॉक्स का अगर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे वही प्रोसीजर है जो बाकी स्टूडेंट्स का है रिवॉल्यूशन का, वही प्रोसीजर है। लेकिन अगर मैं बात करूंगा यहाँ पर रिजल्ट के बारे में, रिजल्ट रिवॉल्यूशन का कब आता है, रिवॉल्यूशन का रिजल्ट जो है वो आता है कम से कम फोर्टी डेज़ के बाद, या तो फिर आता है तीन महीने के बाद, क्योंकि 5th semester और फोर्थ सेमेस्टर का ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो फोर्थ का आ गया है रिवॉल्यूशन का रिजल्ट, उसका दो महीने लग गए हैं, तो फिफ्थ का भी आ जाएगा दो महीने के बाद। जब आ जाएगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। छोटी सी वीडियो थी, लाइक शेयर ज़रूर करना। बाई को दीजिए इजाज़त, अल्लाह।